सब्सक्राइब करें हमारे चैनल hello web को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, welcome to my channel hello web. दोस्तों अभी मैं अपने शहर motihari, bapudham motihari Bihar में हूँ। तो दोस्तों मैं सोच रहा था कि मैं एक vlog बनाऊँ जिसमें मैं आपको अपने शहर के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ दिखाऊँ, जो यहाँ पे बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जैसे अंग्रेज़ के बनाया हुआ कॉलेज, उसके बाद bapudham motihari railway station, Gandhi Maidan और बापू से जुड़ी याद, यानी महात्मा गांधी से जुड़ी यादें हैं, तो वो मैं आपको आज दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
तो दोस्तों अब हम आ गए हैं bapudham motihari जो रेलवे स्टेशन जी। यहाँ पे कभी गांधी जी उतरे थे जब चंपारण सत्याग्रह हुआ था। यहाँ पे नील की खेती होती थी बेसिकली शायद 1917 में, तो यहाँ पे गांधी जी आए हुए थे। तो दोस्तों चलिए अब उस स्टेशन को मैं आपको दिखा देता हूँ। चलो रुक जाओ। तो दोस्तों ये है bapudham motihari रेलवे स्टेशन का फ्रंट व्यू, जो पहले तो कुछ और था, लेकिन अब अभी मोदी जी यहाँ पे आए हुए थे चंपारण सत्याग्रह के कुछ I think कुछ पार्टी फंक्शन ऐसे ही कुछ था, ठीक है, उसमें आए हुए थे। तो उन्होंने motihari को ये भेंट दिया था, जो motihari रेलवे स्टेशन इतना सुंदर लगता है। और इसका नाम बदल के आप पढ़ सकते हो bapudham motihari रेलवे स्टेशन रख दिया गया, क्योंकि यहाँ पे गांधी जी आए थे। आप देख सकते हो कि गांधी जी रेल से उतर रहे हैं, उनकी पिक्चर है और कुछ अंग्रेज बैठे हुए हैं शायद। तो दोस्तों चलिए अब आपको ले चलते हैं Gandhi Maidan, जो यहाँ की एक और बहुत बड़ी चीज़ है। ये है Gandhi ji and I think Kasturba Gandhi और उनके कुछ चित्र जो उनके लिए फेमस ही है, आप जानते हो, गांधी जी का बंदर, गांधी जी का चरखा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। चलिए आपको ले चलते हैं अब Gandhi Maidan.
दोस्तों फाइनली हम पहुंच गए हैं अब Gandhi Maidan. यहाँ पे मैं आपको गांधी जी की एक बड़ी सी प्रतिमा दिखाऊंगा जो बहुत साल पहले बनाई गई थी गांधी जी की याद में। तो चलिए उसे देख लीजिए आप। दोस्तों चलिए मैं आपको अब Gandhi Maidan की टूर करवाता हूँ। देखना यहाँ के Gandhi Maidan कितनी बड़ी Gandhi Maidan है, करीब 2 स्टेडियम बन जाए इतने बड़े Gandhi Maidan में।
तो दोस्तों लंबे सफ़र के बाद हम आ गए अब MS college, जो पहले एक जेल थी, बाद में इसे कॉलेज बना दिया गया। तो चलिए आप उसे भी आपको दिखा देता हूँ।
तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, बताइएगा ज़रूर वीडियो कैसा लगा। और जो चीज़ मैं दिखाऊँ जैसे स्टेशन, Gandhi Maidan और गांधी जी की प्रतिमा, ये सारी चीज़ आपको कैसा लगे बताइएगा ज़रूर। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद एंड वंदे मातरम। एंड अब हम जा रहे हैं घर। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो please like, subscribe and share करना ना भूलें। बाय।